जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आप ही के अपने YouTube channel में। दोस्तों एक indian army की नई रिक्रूटमेंट रैली आपकी आ चुकी है, ऑफिशियली नोटिफिकेशन indian army की साइट पे डाल दिया गया है। अगर आप indian army में जाना चाहते हो, भारतीय सेना का हिस्सा बनना चाहते हो, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाला है कि जो आपकी रैली भर्ती आई है वो आपकी कहाँ पर होगी, साथ में इस बार की रैली भर्ती में एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होगी, एज क्राइटेरिया आपका कितना रखा गया, साथ ही दोस्तों यहाँ पर कौन कौन सी पोस्टों की आपकी रैली भर्ती आई है, संपूर्ण जानकारी मैं आपको इस वीडियो में विस्तार से बताने वाले हैं। वीडियो आपके लिए बेहद ही महत्वपूर्ण साबित होने वाला, आप वीडियो के अंत तक आप जरूर बने रहिएगा ताकि आपको सारी इन्फॉर्मेशन है वो भी समझ में आ जाए। तो चलो दोस्तों देखते हैं सारी जानकारी। उससे पहले दोस्तों आप अपने राज्य का नाम हमारे पास में कमेंट करके जरूर बताएं ताकि आपका राज्य के अभी कोई और अलग से कोई रिक्रूटमेंट आए तो उसकी जानकारी भी आप तक सबसे पहले पहुंचते रहे। तो चलो दोस्तों देखते हैं ऑफिशियली नोटिफिकेशन। तो दोस्तों ये आपकी रिक्रूटमेंट रैली का ऑफिशियली नोटिफिकेशन हमने ओपन कर लिया। यहाँ पर आपको सबसे पहले जानना होगा कि कौन कौन सी पोस्टों की यहाँ पर वैकेंसी आई है। दोस्तों यहाँ पर इस बार आपकी ट्रेड्समैन 8वीं पास की भर्ती नहीं आई है, ट्रेडमैन 10वीं पास की ही यहाँ पर आपके लिए भर्ती आई। स्टेप बाय स्टेप अगर हम बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हो सोल्जर जनरल ड्यूटी के लिए अगर आपकी 17.5 से 23 वर्ष के बीच में है, मतलब आपका जन्म है वो 1 अक्टूबर 1999 से लेकर 1 अप्रैल 2003 के बीच में हुआ है और आपकी हाइट 170 सेंटीमीटर है, तो आप इस भर्ती के लिए योग्य माने जाओगे। साथ ही दोस्तों यहाँ पर 10th में आपके 45% मार्क्स भी होने जरूरी है और सभी सब्जेक्ट में आपके 33% मार्क्स होने जरूरी है, तभी आप इस भर्ती के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। जिनके 10th में ग्रीस लगा हुआ वो इस भर्ती का अप्लाई नहीं कर सकते, सोल्जर जीडी के लिए वो अप्लाई नहीं कर सकते। साथ ही दोस्तों यहाँ पर सोल्जर टेक्निकल के लिए भी आपकी वैकेंसीज आई है। सोल्जर टेक्निकल की अगर बात करें तो यहाँ पर 17.5 से 23 वर्ष के बीच में आपकी एज होनी चाहिए, आपका जो हाइट है वो 170 सेंटीमीटर होना चाहिए। साथ ही 10+2 में आपके फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ होनी चाहिए और विथ आपके 50% मार्क्स होने चाहिए और सभी सब्जेक्ट में आपके 40% मार्क्स भी होने जरूरी है, तब भी आप सोल्जर टेक्निकल की पोस्ट पे जा सकते हो। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पर बात करें सोल्जर नर्सिंग असिस्टेंट की, तो सोल्जर नर्सिंग असिस्टेंट में भी 17.5 से 23 वर्ष के बीच में आपकी एज होनी चाहिए, हाइट आपकी सेम है 170 सेंटीमीटर है, लेकिन 12th में आपके दोस्तों यहाँ पर फिजिक्स केमिस्ट्री और बायोलॉजी होनी चाहिए और 50% मार्क्स और एग्रीगेट सभी सब्जेक्टों में आपके 40% मार्क्स होने चाहिए। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पर सोल्जर क्लर्क की भी यहाँ पर इस बार आपकी भर्ती है जिसमें आपके 17.5 से 23 वर्ष के बीच में आपकी एज होनी चाहिए, जिनकी हाइट 162 सेंटीमीटर वो भी यहाँ पर सोल्जर क्लर्क की पोस्ट पे भर्ती हो सकते हैं। मतलब जिनकी हाइट कम है वो सोल्जर क्लर्क के लिए अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको 60% मार्क्स होना चाहिए, चाहे आप आर्ट्स कॉमर्स या साइंस कोई सी भी स्ट्रीम से बिलोंग करते हो। और साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपके 12th में मैथ, अकाउंट्स या बुक कीपिंग में से एक सब्जेक्ट आपके होना चाहिए। और यहाँ पर अगर हम बात करें फिजिकल प्रोसेस की तो सबसे पहले अब इस बार भी आपका फिजिकल ही होने वाला है। फिजिकल में क्या क्या होगा तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो, ग्रुप फर्स्ट के लिए अगर आप रनिंग करते हो तो आपको 5 मिनट 30 सेकंड का समय दिया जाएगा और यहाँ पर आपको 60 मार्क्स मिलने वाले। जबकि अगर आप ग्रुप सेकंड के लिए रनिंग करते हो तो यहाँ पर आपको 5 मिनट 31 सेकंड से लेकर 5 मिनट 45 सेकंड तक का समय दिया जाएगा। दोस्तों उसके बाद में अगर आप फिजिकल रनिंग क्वालिफाई कर लेते हो उसके बाद में आपकी बीम होती है जिसमें आप अगर आप 10 लगाते हो तो आपको 40 नंबर मिलते हैं। उसके बाद में आपका 9 फीट का डिच होता है जो क्वालिफाई नेचर के आधार पर है। उसके बाद में आपका जिगजैग बैलेंस होता है, वो भी आपके क्वालिफाई नेचर के आधार पर होता है। तो दोस्तों उसके बाद में अगर आप ये सब क्वालिफाई हो जाते हो तो यहाँ पर सेना की तरफ से आपका मेडिकल करवा दिया जाता है। मेडिकल के बाद में आपका रिटन टेस्ट और रिटन टेस्ट के बाद में आपका फाइनली यहाँ पर ट्रेनिंग के लिए आपको भेज दिया जाता है। तो दोस्तों ये नई रिक्रूटमेंट रैली आई है, अगर आप इसका रजिस्ट्रेशन करना चाहते हो तो रजिस्ट्रेशन इसका कर सकते हो। मैं डेट भी आपको बता देता हूँ, 17 जुलाई से इसका रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाएगा और 30 अगस्त तक आप इसका रजिस्ट्रेशन है वो ऑनलाइन कर सकते हो। दोस्तों इसका भर्ती रैली है वो यहाँ पे 15 सितंबर से लेकर 24 सितंबर 2020 के बीच में चलने वाली है। अगर आपने अभी तक indian army का रजिस्ट्रेशन नहीं किया तो आप join indian army की ऑफिशियल साइट पे जाके आप इसका रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। दोस्तों ये थी एक छोटी सी जानकारी जो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दे। चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल आप जरूर सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको कोई भी हर प्रकार की कोई न्यू रिक्रूटमेंट रैली आयोजित की जाए तो उसकी जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रिक्रूटमेंट रैली के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।